तो यह रहा मेरे घर का नाइट व्यूव कितना प्यारा लग रहा है आप लोग को कैसा लग रहा है कॉमेंट बॉक्स में बिताइए तो आज से शादी के पॉंक्सिर स्टार्ट हो रहे हैं आज है फर्स दे आज होगा मैं हरो काई जिसे क्या आप लोग देख रहे हैं आज डांस के प्रैक्टिस हो रही है और आप देखी सकते हैं अब बाकी इदर इदर हो रही है इदर इदर हो रही है आप देखी रहे हैं तो हेलो गाइज आज ये छट पर जितना था वो कंप्लीट हो चुका है और अभी नीचे मैटी जो बिशने वाली है अभी बिशी नहीं है बाकी आप लोग कमेंड में जरूर बताईएगा ये कैसे लग रहा है ये चट का पूरा-पूरा महौल है तो प्लीज आप लोग बताईएगा जरूर कमेंड में कैसे लग रहा हैं कि ये साइट का ये रहा और ये रहा हमारा चोटा सा मंधब इसके बी सजावट अंदर से आप लोग को दिखाते हैं काफी कुपसूरत भी लग रहा है ये और कामबिया भी चल दा है तो गईज ये रहा ऊपर का पूरा सजावट और ये थोड़ा सा लोकेशन इदर का है यह देख लिए काम श्राठ है अभी चली रहा है पुरा काम तो गैस आप लोग ने जर से देखा था अभी बाहर की सजावट और अंदर की सजावट और इधर बाई साथ आप लोग खाना पिन अपना बना रहे हैं तो आप लोग दे भी सकते हैं कितना यहां भी कितना अच्छा लग रहा है तो आए आप लोग और भी कुछ दिखाते हैं यह घर के अंदर का डेकर्शन इतना भी हुआ है आई आप लोग और भी दिखाते हैं तो जैसा कि आप लोग को पता ही है कि मेरे पैर में प्रॉब्लम है तो मैं ज्यादा चल नहीं सकती तो यहां पे हस्बेन पहली बार मुझे जट पे चड़ा कर ले गए हैं मैं भी ख्यासर डिकृरीशन कर रही थी क्योंकि आज शाम कोई सारे फंक्शन्स होने है यह नानी है यह वाली मौसी है और यहां पर मैं मठमंग्रेटली रेडी हो चुकी हूँ अपनी टूटी हुई टाउं के साथ अब जा कर रहे हैं अपने इशादिम भाईया खुछ से सजा रहे हैं यहां पर ड़क्वेशन चल लही हैं भाईया बैठे हैं बता रहे हैं कैसे क्या होगा बाईया बता रहे कैसे कैसे क्या होगा से जाना है देखाते हैं यह देखिए यह मंडख बना है दिखिए यह डीजे है यहाँ पर हमनों डांस करेंगे यहाँ वे सलोगानग आ रही है दीदी आउटफिट दिखा दो दीदी आउटफिट दिखा दीजे आउटफिट दिखा दीजे तीनों लो क्या करें युगो क्याँ वे सलोगानग दिखा दीजे युगो झाल